नमस्कार दर्शत मित्रो मैं हूँ पुर्वे पटेल दमिनियोज में आपका स्वागत है सवाचारों की शुरुवात करने से पहले एक नजर आज की सुर्खियों पर कोरोना के बढ़ते केस को देख संक्रदेश डमन और दाधरनगर हवेली की बॉडर शुक्रवार की राच से सील की जाएगी रेमेडी सेविर इंजेक्शन का काला बाजार करते वापी के उद्योग पती और दमन के फार्मा कम्पनी के मैनेजर पकड़े गए वापी के करमखल गाउं में सिल्वासा रोड पर बाइक को ट्रक चालक ने टक कर मारते पुत्री और भतीजे का मौत होते संसनी पार्डी नगर में प्रधान मंत्री आवाज योधना के अंतरगत मकान के प्लान की फी लेकर मकान नहीं बनते पालिका के सियोग को शिकायत की महरश्ट्र में आंशिक लोगडाउं के अंतरगत हुजरात में प्रवेश करने के लिए नकली आर्टी पीसिया रिपोर्ट लेकर आने वाले अठारा शक्स को कियागी रफतार संगप्रदेश दमन दादरानगर हवेली में कोरोना के केसों में दीन प्रति दीन बढ़ोतरी होते विकेंड कर्फ्यू का आदेश प्रशाशन द्वारा दिया गया था ये शमेशनिवार और रविवार में प्रदेश में चुस्त कर्फ्यू का आदेश किया गया है शुक्रवार के रोज रात से बॉर्डरों को सील की गई थी। दिया गया था। कोरोना महामारी को लेके ओध्यगीक एकोम में काम के लिए और दूसरे राज्यों में से आते लोगों को आटे पिसीयार रिपोर्ट कमपल सरी किया गया है। प्रशाशंद्वारा फर्मान करते हुए जैक पोस्ट पर दो किलोमीटर लंबी लाईने लग गई थी। जाल बिचा कर किया परदा फाश। दवाई के ग्यान का कोई संबन नहीं। ऐसे फनीचर के फैक्टरी के उद्योग पती काला बाजर में शुरू करते आखिरकार जेल की हवा खा रहे है। दमन की फार्मा कम्पनी के पास एक्सपर्ट लाइसंस है जिसका मैनेजर ने इंज इंजेक्शन के जथे का संग्रह करके रुपे पांचों का इंजेक्शन रुपे 12,000 में बेच रहे थे। 12 इंजेक्शन देते ही पकल लिया गया था। आरोपी के जेब की जाज करते छे और इंजेक्शन मिले थे। ये इंजेक्शन डमन की डाबेल की ब्रुक फार्मा कम्पनी के पास से लिये होने का आरोपी ने बताते पुलीस ने ब्रुक फार्मा के टेक्निकल डिरेक्टर मनी इस राम नारायन सींग निवासी जड़ाराम सोसाइटी चनोद कोलोनी वापी को गिरफटार किया था। इस राम नारायन सींग निवासी चनोद को गिरफटार किया था। इस राम नारायन सींग निवासी चनोद को गिरफटार किया था। इस राम नारायन सींग निवासी चनोद को गिरफटार किया था। इस राम नारायन सींग निवासी चनोद को गिरफटार किया था। इस राम नारायन सींग निवासी चनोद को गिरफटार किया था। उस राम एक ट्रक चालक ने टकर माते बाईक चालक प्रवेर भाईक के साथ पीछे बैठे 12 वर्षिय पुत्री निवासी निवासी निमखल की मौत हुई थी। गटना के चलते आसपास के लोग इखटा हो गए थे। और पिता के सामने पुत्री के साथ बतीजे की मौत होते रदय द्रावक द्रश्य दिखाई दिये थे। गटना को लेकर स्थानिक लोगों में रोश फेल गया था। गटना में मौतक पुत्री और भतीजी को गोध में लेकर माता रुदन करते रदय द्रावक द्रश्य देख लोगों के रौंग्टे खड़े हो गए थे। दुरगटना सर्श कर फरार हुए ट्रक को डुनने की का एंजीनियान ने एक वर्श से नक्षे के लिए रुपए 2000 लेकर फ्रॉट का परिवान ने लगाया आरो। लिखी तो शिकायत में पाड़ी पालिका के चीफ अफिसर को 3 मार्च 2021 के रोज पेशकर्श की गई थी। पर आज दिन तलक कोई भी हल नहीं आते। करने की जाज की जाए वो जरूरी बन रहा है। करने की जाए रुपए नक्सा बना माटे लेगेला एक ब्रस न उपर थेगेला शे। करने के जाए पर फोन करो तेम नाटक कर दंखी आपे शें की यह शू तहां शू फोन उचके नी ऊसी दंखी आपे से कि नमारा पास नहीं था वा देम यो तो मपिट मारी छे। पाइडी नगरपल के मार्जी आपने एक महीना भिल ले आपने तो एने कई रजिल्ट कई आउता ना थी कई कोई करता ना थी प्ले बेह जार रुपे आपने तो थातू नुथी महाराष्ट्र में आणशिक लोगडां के अंतरगत कुजरत में प्रवेश करने के लिए नगी आटी पिसिया रिपोर्ट लेकर आने वाले 18 शक्स को किया गिरफता महाराष्ट्र में हर रोज 50,000 से ज्यादा कोरोना के केस आते आंशिक रूप से लोकडाउन की स्थीती बनते अन्य राज्यों से स्थाई हुए लोग किसी भी प्रकार से अपने वतन पहुँच रहे हैं जो कि गुजरात सरकार ने महाराष्ट्र से आने वाले सबी व्यक्तियों का 22 गंटे का आटी पिसिया नेगेटिव रिपोर्ट कमपर सरी का आदेश देते लोग नकली रिपोर्ट से गुजरात में प्रवेश कर रहे होने का ध्यान में आया है वलसार स्पी डॉक्टर राजदीप सिंजाला ने बताया कि आरोग्या और पुलीस की टीम ने बॉर्डर पर चेकिंग शुरू की है गुरुवार के रोज महाराष्ट्र से आने वाले रिपोर्ट का QR कोड स्कैन कर जाज करते 14 लोगों के नकली रिपोर्ट के साथ प्रवेश पाने का प्रयास करते पकड़ गए थे QR कोड को स्कैन करते मुल नाम, पता, उम्र और दीनांक बदल कर कम्प्यूटर से प्रेंट निकाल का रिपोर्ट बनाए गए होने का बहार आया था पुलिस ने नकली नगेटिव रिपोर्ट के साथ प्रवेश करने वाले लोगों के सामने कानोनी कारियवाही शुरू कर आगे की जाज शुरू की है आज रोज आसरे चौद जिटला रिपोर्ट सस्पीशियस हमें प्राप्त करया थे हाल मा तेवा उपर काईदे सरकारियवाही करवानी प्रक्रिया चालू थे आ रेक एट ए रिते चालतू होए थे कि आरीटी पीशियार ना रिपोट मां QR कोड नाखवा मा आवहे थे आ QR कोड जे व्यक्तिया रिपोट करावे होए लेबोरेटरियाना नाम जो QR कोड करे थे पर घणाखरा लोको ए रिपोर्ट ने कम्पुटराइज एडिटिंग करी आने पोता नू नाम नाखी देचे आने तारिख मा फेरफार करी देचे ए लोकोर ने जनावा मागुचु आपना माध्यम थी कि गुजरात पोलीस संपूर्ण अपने सक्षम थे पर फिकरीड मां अलग नाम होई अने गुजरात मा प्रवेश मांकता व्यक्ति नाम अलग होई उमर मा तफावात होई तारिखों मा तफावात होई जेना पर थी ए प्रक्रिया कईदेशर हाथदर्वा माँचु आपना में लेते हैं एक छोटा सबरे दमन न्यूज प्रस्तुस करता है कोरोना वाइरस प्रिवेंशन और कंट्रोल वाश यूर हैंड अपने हाथों को साबून वह पानी से तकरिबन 20 सेकेंड के लिए धोए और एक अलकोहाणिक बेस सेनिडाइजर अपने साथ रखे चीकते समय अपने मुऊ एवं नाक को ढग कर छीके और हो सके तो नैपकीन का प्रयोग करे और नैपकीन को एक क्लोज दस्बीन में डिस्पोस करे अवाइड पीपल, बिइंग होली ओन दी एज ओफ सेलेबरेशन भारी लोगों की पीड से बचे, जिससे आप किसी भी प्रकार के संक्रमेंट से बच पाए डिसिंफेक्ट दे एन्वाइमेंट, अपने आसपास सफाई रखे, स्वच भारत अभियान को याद करे बी अवेर, डोन्ट पी अफ्रेड, जागरुत रहे, डरेना प्रेक के बाद आपका स्वागत, वापी विस्तार के आज जितने पुलिस बूथ में कबजय किये गए रुपे 8.36 करोर की शराब फिलार में नश्ट की गए पिछले लंबे समय से बलसार जिला वापी विभाग में आते 8 पुलिस टेशनों में आये दमन, सिल्वासा और अन्य राज्यों में से 11 कानूनी तरीके से लाए जाने वाले शराब के जत्थे को जिला पुलिस अधिक्षक की सुचना और मार्गदशन अंतरगत विवीत पु पुलिस, डुंगरा पुलिस, वापी उद्योगनगर पुलिस स्थाना और उमरगाउं पुलिस स्थानों में विदेशी शराब का जत्था 8 करोर 36 लाग का हुआ था जिसका नास करने के लिए पुलिस विभाग द्वारा नामदार कौर्ट की मंजूरी पाकर शराब के कुनाश किया गया था आजे आशरे आठेक पुलिस टेशन नो दारून नो जे मुद्धामल पड़े होतो ये मुद्धामल नामदार कौट नी परवान की लाई और नास करवा मावे होचे आशरे 8.37 करोर रूपिया नो थवा पामेद कोरणा संक्रामन को रोकने के लिए कपराणा में तारिक 18-25 एपरेल तक साथ तीन का संपूर्ण लॉकडाउं का नी नाई कपराणागरू ग्राम पंचायत के सबी ग्राम जोनों को जानकारी दी जाती है कि नॉबल कोरोना वाईरस की तहद कदम उठाने के लिए अब काम के बगेर घर से बहार नहीं निकलना हाट बाजार, क्रिकेट टूनामेंट, राजकिय एवं धार्मीक स्थलोपी इखटा नहीं होना जैसे आयोजन करना दिनांक 18-4-2021 रविवार से 25-2021 तक संपूर्ण लॉकडाउन करने का गाउं के लोगों ने फैसला लिया है और अगर कोई विव्यक्ती नियम का पालन नहीं करेंगे तो 10,000 का दन ग्राम पंचयक द्वारा वसुला जाएगा और शादी समारों एवं छोटे बड़े प्रसंगों से पहले कप्राणा ग्रूप ग्राम पंचयक और जीस विभाग की मंजूरी लेनी चाहिए उसकी मंजूरी लेकर आयोजन करना होगा कोरोना गाइड लाइन के मुताबी 100 से ज़्यादा व्यक्तियों को इखटा नहीं होना है जो की दूद, मेडिकल सेवाए और छोटी बड़ी दुकाने ही शुरू की जाएगी मास्क और सोस्यल डिस्टेंसिंग रखना होगा जैसे पालन करना चाहिए और नहीं किया गया तो 1000 का दंड भी वसुला जाएगा पार्टी बाला खाडी मेहूल अपाटमेंट में पार्ट की हुई बाइक चोड़ी होते लेखित में शिकायब दंज कराई गई पार्टी बाला खाली थी तो मेहूल अपार्टमेंट के पहले माले पर फ्लैट नंबर 103 में रहते श्रैले स्विठल भाई पटेल जो अपनी हिरो होंडा पैशन प्लस नंबर जेजे पंदर जेजे 9818 अपार्टमेंट के नीचे पार्ट की थी आज रोज सुब आट बजे मेना अपार्टमेंट में वाच्मेंट के तोर पर फरज बजातें के लिए जाने के बाद वापस मेहूल अपार्टमेंट में लोटते वहाँ पार्ट की गई बाईक नहीं दिखाई देते स्थानिक लोगों से पुछताच कर बाईक को डूंडा वापी के पूराने रेल्वे फाटक के पास संपादन की हुई दुकाने और मकानों का डिमोलिशन करने आए अधिकारी के पास ओडर मांते स्थर पर से फरार तीस दीन में कभजेदार और मालिकों ने तैग किये नुक्सान की भरपाई रूपे 6.33 लाग न मिले तब तक डिमोलिशन नहीं होगा दुकान दार ने बताया वापिपुराने फाटक पर पूराने दुकानों और मकानों को तोड़ने का आदेश सरकारी रेल विद्वारा एक अप्रल 2021 के रोज दुकान मालिकों और स्थानिकों को नौटीस दी गई थी जिसमें नियम 11 का उलेक किया गया है कि नौटीस मिलने के बाद 30 दिनों में जो कबजेदार और मालिकों को जो मुअबजा एक दुकान कबजेदार को 6,63,000 नहीं मिले तब तक डिमोलेशन नहीं होगा पर सरकारी अधिकारी कोई दास ने आकर 4 अपरेल के रोज तोड़ फोर करते अधिकारी के पास डिमोलेशन करने का ओडर पेपर और आईडी म मांगने पर अधिकारी वहाँ से चला गया था और जो दुकान मालिक है वो स्वेचीक तरीके से डिमोलेशन कर रहे हैं कबजेदार को न्याई नहीं मिलते रेलवे द्वारा दिये गए नौटी सोके नियोमों का सरकारी रेलवे अधिकारियों कानोनी उलंगन कर रहे हैं रेलवे मां आज समस्य है वी छे कि एलोके आमने एक एप्रिल नोटीस आपी गिया और चार तारीके तरह तो जे एलोकों तोड़ा माटे आवी गिया एक गरिप लोकों क्या जा से अने यह तुम आपाश्टाम भी माले तोड़ी नहीं सको आए निए तो अमारी तो आ दुकान छे विज्या लोगों अहिया रहता पण छे एक करीब लोगों क्या जया से अने चार तरीके डेलवेदी न मानसवा आविया आता ने एमने पेली एक दुकान तोड़ी नाखिती अमारा यहां थे छल्ली दुकान पच्छी में पूछी होतो कि अधिकार्ती दुकान तोड़ी है। ज्योंकि एना पासे कोई वर्क ओर्डर नहीं है तो, ना एनो नाम बताऊते हो तो, ना एनी पोजिशन डेजिगनेशन बताऊते हो तो, कि आहा मारी पोस्ट छे के सूच छे थे। बच्चे में एना काम अटकाई दे जो तो, ने बच् करी कोण निया थी है। कब जो अमार नाम आपनी नाम नाम नी है । नजले भल् 어ोक आं इन डाव होई जी इदे ऑने है कोई पन्परकार नी अमने जान कई रावगर्ड connər बताऊते हो यह। माली के आ तोड़ फोर चालू कर दीविशे। रेल्वे मा एक वखत रेल्वे मा जवन तोड़ यू खरो। ते पच्छी इती बदाए विरोत करो। अने अटकावानी वाद करी तेलोको निकडी गिया। अने पच्छी पाछा आभीसू एम करीने अजी कोई आयू ना थी रेल सिल्वासा में ट्राफिक जगरुपता के लिए आयोजित की गई प्रतियोगीता में विद्यो अन्थियों को स्पी के हाथों इना वित्रन किया गया। संक्रदीस दादरानगर हविली सिल्वासा पोलीस वेट कार्टर में ट्राफिक विभाग द्वारा रोड सेप्टी सप्ता अंतरगर जन्जागरुती कार्यक्रम के तहत माध्यमिक स्कूल के बच्चों के लिए आयोजित ड्राइंग, निबन, स्लोगन प्रतियोगीता में प ट्राफिक सप्ता के दौरान जन्जागरुती का संदेश प्रशारीत करने में अपनी भगिदारी जताई थी संदेशा पर ड्राइंग कंपडिशन ठाहर, स्लोगन कंपोरम क שמחार्या जन्जागरुती में इसमरी alumni संके तीम में प्रीलियोगीता है क्वे inhibल, स्लोगन कंपरिशन आता रहरा है需要 दर के बारे में वो हीसली के हाथ हो जवंए रूजव के बारे महीं में हमने उन्स रक्खा था तो था हमने अज बुचने को यह प्रैस दिलबाया है!' धरमपूर नानी धोलडूंगरी गाउं के साकार रीडिंग कोटेज प्रतियोगी परिक्षाओं के लिए आशिरवाद रूप जरूरी साहित्य उपलब्द करवाना है उसी के साथ दूसरा उदेशी यही है कि स्कुलों में पढ़ते छात्रगन, युवागन एवं वरिष्ट और महिलाए पढ़ने में रूचिलाए यहाँ पे वांचन कुटीर में साका जीवन विकास ट्रस्ट मुंबई और CGS इन्फो ट से किताबे और पुस्तकालाई के रिए जरूरी टेबल, खुर्सिया, कवर्ट, इत्यादी, सुविधाएं भी उपलब्द की गई है साथ ही सब्रीकन्या, छात्रालाई के कपराणा के ट्रस्टी और मोटा पोंडा, कॉलेज के निवरुत्त प्रिंसिपाल, बी एन जोसी, टिंकू मेमोरियल, ट्रस्ट के निलेस भाई, राई चुडा और गुजरात राज्य, स्कुल संचालन महमंदल के भासकरभाई पटेल, इत्यादी किता प्रेमियो द्वारा किताबे भी प्राप्त हुई है, और गाव के लोगों, युवाव, सरपंच, स्कुल के शिक्षगण, एवं रेनबो वारियर्स, धरमपूर का भी परोक्स और प्रत्यक्स सहकार रहा है, बरसाजिला कलेक्टर आर आर रावल, जो ग्राम में एक नजर आज की सुर्खियों पार, कोरोना के बढ़ते केश को देख, संक्रदेश डमन और दाधरनगर हवेली की बॉडर, शुक्रवार की राच से सील की जाएगी, रेमेडी सेविर इंजेक्शन का काला बाज़ार करते, वापी के उद्योग पती और दमन के फार्मा कंपनी के मैनेजर पकड़े गए, वापी के करमखल गाउं में सिल्वासा रोड पर बाइक को ट्रक चालक ने टक कर मारते, पुत्री और भतीजे का मौत होते संसन, पार्डी नगर में प्रधान मंत्री आवाज योधना के अंतरगत, मकान के प्लान की फी लेकर, मकान नहीं बनते पालिका के सियोग को शिकायत की, महरश्ट्र में आंशिक लॉकडाउं के अंतरगत, उजरात में प्रवेश करने के लिए नकली आटी पीसिया रिपोर्ट लेकर आने वाले अठारा शक्स को कियागी रफ्तार, तो यह थे आज के समाचार, नए समाचार के साथ कल फिर मिलेंगे, नमस्का. झाले में आजिक लुड़िवि доп시क्शना, झाल झाल